Hello friends, welcome back to Vugolkotha. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा फर्स्ट KVS INTERVIEW। तो मैं फर्स्ट बैरकपुर KVS में इंटरव्यू दिया था। तो इसके आगे भी मैं इंटरव्यू दिया, दिया था बहुत स्कूलों में, बट KVS का जो इंटरव्यू था यही मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था बैरकपुर में। कंट्रैक्चुअल के लिए मैं इंटरव्यू देने गया था। तो वहाँ पे 15 मिनट्स तक, अ, मेरा इंटरव्यू हुआ था। तो बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे, मैं हर सारा डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो, अ, जो स्कूल था दोस्तों, पलता, अ, में Barrackpore KVS AFS school था वो, ठीक है। तो जाने के बाद मुझे पहले तो, अ, एक फॉर्म भरना पड़ा, एप्लीकेशन फॉर्म, और एप्लीकेशन फॉर्म के साथ हर सारा डिटेल्स, टेस्टिमोनियल्स ऐड करना पड़ा। फिर, अ, मैंने तो रिक्वेस्ट किया कि मैं बहुत दूर से गया था, इसलिए रिक्वेस्ट किया कि, अ, थोड़ा सा जल्दी मुझे मेरा इंटरव्यू, अ, करने के लिए, कंडक्शन करने के लिए, ठीक है। तो फिर, अ, मेरा इंटरव्यू हुआ, बहुत ही जल्दी हुआ। तो मुझे पहले तो पूछा गया था कि introduct yours, yourself, and then मेरा सेल्फ इंट्रोडक्शन दिया मैंने। एंड, uh, फिर कुछ क्वेश्चंस किया गया। मैं, अ, पीजीटी ज्योग्राफी, अ, के लिए अप्लाई किया था मैंने। तो फिर, अ, पहले तो पूछा गया, अ, कि CAB CAB का फुल फॉर्म क्या होता है। हर सारा डिटेल्स जो भी मैं इंटरव्यू, अ, इंटरव्यू और रिटन टेस्ट, अ, कोई भी सिलेक्शन प्रोसेस के लिए अगर अटेम्प्ट करूँ तो मैं हर एक डिटेल्स एक डायरी में, अ, रिटन वे में लिख करके रख देती हूँ कि, अ, कभी भी इंटरव्यू हो, कभी स्कूल में, कभी कुछ सिलेक्शन टेस्ट हो कोई भी स्कूल में, तो ये बहुत ही हेल्प करता है दोस्तों। तो आप लोगों, आप लोग भी एक कॉपी में हर सारा डिटेल्स लिख करके रख दीजिएगा, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। तो आज मैं आप लोगों को, आप लोगों के साथ वही सारा क्वेश्चंस शेयर करूँगी, ठीक है। तो देखिए, मुझे पहले तो पूछा गया था, मैं हर सारा डिटेल्स लिख करके रख दिया है। तो पहले पूछा गया था कि CAB CAB का फ-, फुल फॉर्म क्या होता है। तो मैंने बताया कि what is the, um, full form of CAB CAB, citizenship amendment bill. And then computer से कुछ क्वेश्चंस पूछा गया था। एक क्वेश्चन मुझे, अ, मैं लिख करके रख दिया था, वो याद नहीं था मुझे। तो डॉज, डॉज का फुल फॉर्म क्या है, तो मैंने बोला कि डिस्क ऑपरेट, ऑपरेटिंग सिस्टम। तो हर एक क्वेश्चंस का मैंने जवाब दिया। मैंने, अ, ये डिटरमाइन करके गया था मैं कि, अ, कुछ क्वेश्चंस अगर ना जानूँ तो डायरेक्टली बता दूँगी कि I don't know sir, sorry, और I will see it later.
अगर नेगेटिव आंसर, नेगेटिव बात अगर आप लोग ना ही करें तो ही, तो, तो ही बेहतर होगा दोस्तों। तो इसलिए आप लोग आंसर कर सकते हैं कि I will see it later in this matter. आप लोग ये बोल सकते हो, ये रिप्लाई दे सकते हो उन लोगों को, but don't say I don't know, I have forgot it, at this time I can't remember the points. ये सारा आंसर ना दे करके अगर आप लोग बोले कि I will see this matter later, okay. तो देन पूछा गया नमामि गंगा प्रोग्राम कब हुआ था, हम्म, इसका पर्पस क्या था। तो ये जीके टाइप्स का क्वेश्चंस कुछ किया गया था मुझे। फिर हॉबी रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछा गया था, क्योंकि मैंने सेल्फ इंट्रोडक्शन में मैंने बताया था कि drawing and singing is my favourite pastime. तो वहाँ से कुछ क्वेश्चंस मुझे पूछा गया था कि किस टाइप का ड्राइंग पसंद है, हम्म, किस टाइप का कलरिंग पसंद है मुझे, ये सारा डिटेल्स कुछ पूछा गया था। और मेन चीज़ ये होता है हर एक इंटरव्यू के लिए दोस्तों, मैं मेरा ऑनेस्टली मेरा पर्सनल नॉलेज और एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि टाइम, उन लोग आप लोगों को कितना टाइम दे रहा है आप लोगों को आंसर देने में। कुछ इंटरव्यू में ऐसा होता है कि उन लोग टाइम ही नहीं देते हैं आप लोगों को सेल्फ इंट्रोडक्शन देने में। बहुत ही uh, कुछ question only not for the self introduction but others जो भी क्वेश्चंस पूछा जाता है, थोड़ा सा डेप्थ और थोड़ा सा डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो उन लोग शायद आप लोगों को बोलने में टाइम ही नहीं देते हैं, तो तब आप लोगों को बहुत ही शॉर्ट वे में आंसर करना पड़ता है। बट आप लोग अगर परसीव करें, अगर आप लोग सोचे कि उन लोग टाइम दे रहे हैं ड्यूरिंग सेल्फ इंट्रोडक्शन, आप लोगों को पता चल जाएगा उन लोगों का एटीट्यूड देख करके कि आप लोगों को टाइम दे रहा है या नहीं। ऐसा भी मेरा बहुत ही एक्सपीरियंस है, बहुत सारा एक्सपीरियंस है इंटरव्यू में, ज़्यादा टाइम नहीं देते हैं, बोले ही नहीं दे, नहीं देते हैं आंसर्स। तो यहाँ पे मुझे मैं आ, मैं देख रही थी कि उन लोग मुझे बहुत ही सफिशिएंट टाइम दे रहे थे टू आंसर द क्वेश्चंस, ठीक है। तो आ, ये आप लोगों को पहले समझना होगा, उसके हिसाब से आप लोगों को आंसर करनी पड़ेगी। बहुत ज़्यादा डिस्क्रिप्टिव, बहुत ज़्यादा लेंदी अगर आप लोग आंसर दे तो उन लोग बहुत ही एक्चुअली बोर हो जाते हैं, तो ये आप लोगों को नहीं करना है। सेल्फ इंट्रोडक्शन जैसे आप लोग प्रिपेयर करके जाए उतना तक ही आप लोग दे, छोटा छोटा करके सेंटेंस बना करके आप लोग प्रैक्टिस कीजिएगा सेल्फ इंट्रोडक्शन। फिर सेल्फ इंट्रोडक्शन के बाद अगर उन लोग आ, कुछ टाइप्स का डिस्क्रिप्टिव और लेंदी क्वेश्चन कुछ पूछे तो हो सके तो आप लोग शॉर्ट टाइप का ही, मतलब कि शॉर्ट समरी ही उसका एज शॉर्ट समरी आंसर कीजिएगा, ज़्यादा लेंदी नहीं कीजिएगा आप लोगों का आंसर्स। आप लोग जानते बहुत है, ये आप लोगों को जान, उन लोगों को बोलना है कि मैं मतलब कि सारा डिटेल्स जो जो भी आप लोगों को क्वेश्चन किया जाएगा उतना ही आप लोगों को पॉइंट टू पॉइंट आंसर करना है। Important points, not the less important points आप लोगों को बताना है। आप लोगों को हर सारा details point to point important points आप लोगों को बताना है, ठीक है। इससे बहुत ही अच्छी इंप्रेशन पड़ती है दोस्तों। देन दे आस्क्ड मी कि can you handle the higher classes. Then uh, मैंने कहा कि yeah I have the patience to handle all level of classes as I love teaching and interested to satisfy them by answering a lot of questions. I am sure I can handle. तो इस टाइप का छोटा छोटा करके सेंटेंस बना करके आप लोगों को उन लोगों को सेटिस्फाई करना है एंड uh, बहुत ही शॉर्ट आंसर देना है, बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं करना है दोस्तों। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, how would you ensure that you will be successful, you will be successful teachers in all aspects. तो uh, ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था कि how would you ensure that you will be successful teacher in all aspects. तो आप लोग इसका आंसर ऐसे दे सकते हो कि I think it's all, it's not all stuffy paper work, rules and task list. Teachers are often warm, caring and open individuals who help students feel comfortable in and out of the classroom. Students should feel safe to share their ideas in a supportive learning environment. तो इस टाइप का क्वेश्चंस पूछा गया था दोस्तों। और, और भी एक क्वेश्चन पूछा गया था पेडागॉजिकल क्वेश्चंस, जैसे कि what classroom resources do you use. तो as, um, as I applied for, uh, geography PGT post, so that I replied, I answered, uh, that, uh, as a geography teacher I will like to use obviously a blackboard, different color, ch-, uh, different, uh, different col-, colored chalks, globe, teaching learning model, uh, chart, diagrams, etc. Hmm. Actually, teachers should know the ins and outs of classroom resources. Know how to, they should, uh, we should, uh, know how to mark student work. Uh, we should know how they are able to write up accurate reports and how to deal with disciplinary issues. तो इस टाइप का क्वेश्चंस आप लोगों को बहुत ही शॉर्ट वे में इजी आंसर देना पड़ेगा, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स मत कीजिएगा आप लोग। तो इस टाइप का क्वेश्चंस पूछा गया था, पेडागॉजिकल क्वेश्चंस। और as I applied for geography PGT post, then geography से मुझे बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस पूछा गया था, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन जैसे कि व्हाट इज़ रेवोल्यूशन। उन लोग आप लोगों का स्पीकिंग स्किल चेक करते हैं, कम्युनिकेशन स्किल चेक करते हैं और आप लोगों का एटीट्यूड, जेस्चर्स, पोस्चर्स, ये सब वहाँ पे जज किया जाता है दोस्तों। पूछा गया था कि what is called revolution, what is called plate tectonics, what is plate movement, what is fish bank. तो इस टाइप का क्वेश्चंस बहुत ही who introduced the plate tectonics, तो इस टाइप का क्वेश्चंस किया गया था दोस्तों। और लास्टली मैं आप लोगों को ये कहना चाहती हूँ कि आप लोग एक्चुअली कुछ कंडीशंस आप लोगों को रिमाइंड करके रखना है during interview. You should follow the this type of manners, this type of attitudes and this types of knowledge. Actually मैं आप लोगों को सिक्स पॉइंट्स आप लोगों को बताऊंगी। ये पॉइंट्स आप लोगों को मान लेनी पड़ेगी क्योंकि आप लोग फर्स्ट इंटरव्यू दे और सेकंड दे और बहुत सारा इंटरव्यू दे करके फिर एक इंटरव्यू दे, बट आप लोगों को ये बात मान लेनी पड़ेगी, यह बात आप लोगों को माइंड पे आ, आ, रख देनी पड़ेगी कि इंटरव्यू देने के टाइम कुछ six points according to my perspective होनी चाहिए कि not knowing about the institution ये आप लोगों का नहीं होनी चाहिए दोस्तों। आप लोगों को you should know all about the institutions कि आप लोग आप लोगों को अगर पूछा जाए कि how how why do you want to serve this institution और why do you work in this institution, तो इसके लिए आप लोगों को ये नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है। तो नॉलेज अबाउट द इंस्टीट्यूशन आप लोगों को होनी ही चाहिए दोस्तों। देन करेक्ट बॉडी लैंग्वेज होनी चाहिए आप लोगों को, बहुत ही confident, positive and strict body posture आप लोगों का होनी चाहिए। कोई भी drowsy minded, drowsy body language, postures, gestures आप लोगों को आप लोगों का होनी नहीं चाहिए दोस्तों। तो आ, और ऑल मतलब कि आप लोगों को हर हर वक्त मैं कहती रहती हूँ कि हर एक थोड़ा छोटा छोटा करके कोई भी डेफिनेशन, कोई भी अगर पूछा जाए what is this, what is this, तो this type of questions should be made by you, only you, not copying from the text book. Text book से कॉपी करके आप लोग नहीं लिखिएगा और प्रैक्टिस कीजिएगा। आप लोग आप लोगों के पर्सपेक्टिव से छोटा छोटा करके कोई भी डेफिनेशन प्रैक्टिस कीजिएगा, लिखिएगा, फिर प्रैक्टिस कीजिएगा मिरर के सामने। बट टेक्स्ट बुक से आप लोग वो रट के नहीं जाइएगा। रटा हुआ आंसर आप लोग इंटरव्यू में मत बोलिएगा, ये बहुत ही गलत बात है, ठीक है। और कुछ कोई भी ऑर्गेनाइजेशन पे आप लोग काम कर चुके होंगे तो वो इंस्टीट्यूशन और ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कोई भी नेगेटिव बातें और को, को, कोई भी कुछ भी क्रिटिसाइजेशन नहीं कीजिएगा आप लोग। क्रिटिसाइज मत कीजिएगा, ठीक है? और लॉन्ग स्टोरीज मत बोलिएगा। हर एक बात बहुत ही शॉर्ट वे में आप लोगों को बताना होगा एंड uh, आप लोगों का ओनली एम होगा to impress impress and impress क्योंकि आप लोग जानते ही होंगे कि आप लोग इतना क्वालिफाइड हो, आप लोगों का एक्सपीरियंस भी अगर है तो आप लोगों को जान लेनी पड़ेगी आप लोग फुल्ली एलिजिबल हो to perform in this school. But आप लोगों को पहले जानना होगा, पहले तो आप लोगों का कॉन्फिडेंट पोस्चर एंड जेस्टर्स होनी चाहिए and how to impress the interviewers. Only aim to impress the interviewers. बहुत सारा कंपटीशन है, बहुत सारा स्टूडेंट्स होते हैं दोस्तों, इसलिए आप लोगों का पोस्चर्स, जेस्टर्स एंड पॉजिटिविटी के साथ साथ how to impress the interviewers ये एटीट्यूड भी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये गलतियाँ आप लोग मत कीजिएगा। एक गलतियाँ होती है कि not knowing about the institution, number two होती है incorrect body language, number three होता है giving text books responses, number four होता है क्रिटिसाइजिंग द प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन और इंस्टीट्यूशन, और ये भी होता है टेलिंग लॉन्ग स्टोरीज, एंड ये होता है कभी-कभी कि only aim to impress the interviewers. आप लोग ऐसे ही इंटरव्यूअर्स को इम्प्रेस नहीं कर सकते हो। आप लोगों का पर्सनल नॉलेज होनी चाहिए, एक्सपीरियंस अगर ना भी रहे, हाई क्वालिफिकेशन अगर ना भी रहे, तो आप लोगों को ऑनेस्ट होनी चाहिए आप लोगों का आंसर्स में, बॉडी लैंग्वेज में ऑनेस्टी होना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। तो ये सारा पॉइंट्स आप लोग माइंड पे रखिएगा दोस्तों। शायद ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहे, ये, ये इसलिए मैं बता दिया आप लोगों को। बहुत सारा कंट्रेक्चुअल KVS के लिए इंटरव्यू हो रहा है, तो इसलिए मैं मेरा नॉलेज, मेरा एक्सपीरियंस मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। फिर मैं आप लोगों के साथ आसनसोल KVS का भी इंटरव्यू का एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। वहाँ पे भी कुछ क्वेश्चंस किया गया था। फिर अदरा में भी, अदरा पुरुलिया में भी मैंने आ, दिया था इंटरव्यू, बट वहाँ पे कुछ मिस्टेक्स हो गया था। हर सारा डिटेल्स मैं नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। Best of luck all of you. धन्यवाद।